आदाब नमस्कार दरेड माइक में आपका स्वागत है दो दिन गुजर गए हैं हाथरस हाथसे के मरने वालों के संख्या 121 है कुछ लोग अभी गंभीर अवस्था में अस्पतालों में अपना इलाज कर रहे हैं सबसे बड़ा सवाल है कि यह जो बाबा है जिसका अस्ति नाम सूरज पाल है पुलिस में काम करता था यूपी पुलिस में उसके ओपर यौन सोशन की धारा में मुकदमा दर्ज वो जेल गया जेल से आने के बाद 1998 में बाबा बन गया उसके बाद से अपना प्रवचन देने लग गया 1999 में बाबा ने दावा किया कि यह लड़की को जिन्दा कर सकता है दो दिन तक उसने उस लड़की को अपने घर पर रखा फिर शम्शान ले गया जब हजारों की भीड़ाई तो पुलिस हरकत में आई और बाबा की गिरिफ्तारी होई आप सोचिए कि दो दिन गुजर जाने के बाद पता नहीं कि वो बाबा कहा है बाबा कहा है यह किसी को नहीं पता है न बाबा की खबर किसी के पास है हम यह कोशिश करेंगे आपको बताने और समझाने की कि बाबा क्यों कभी गिरफ्तार नहीं होगा और क्या बाबा को पकड़ने की कोशिश की भी जा रही है या फिर सब हम पत्रकार कह रहे हैं कि वो फरार है पुलिस ने अपनी FIR में बाबा को आरपी नहीं बनाया है पुलिस ने अपनी FIR में बाबा के एक सेवक, एक प्रमुक सेवक है उसको आरोपी बनाया है उस प्रमुक सेवक का नाम है देव प्रकाश मदुकर जो यूपी के पंचायती राज विभाग में जूनियर इंजीनियर पद पर काम करता है वो धीरे धीरे इतना तरीब आ गया पाबा के कि वो बाबा का सबसे करीबी और मुख्य सेवादार बन गया वो F.I.R. में सबसे नंबर एक पर नामजद है यूपी पुलिस ने उस पर एक लाख रुपए का मुकदमा इनाम रखा है उसके घर पर तला लगा है उसका पूरा परिवार पता नहीं कहा है जो हमारे उत्तर प्रदेश पुलिस में सूत रहें उनकी माने तो इस भगदर के बाद लोगों के मरने के बाद बाबा और वेद प्रकाश के बीच एक लंबी फोन कॉल हुई और उस फोन कॉल के बाद से पता नहीं है कि वेद प्रकाश कहा है उसके फोन बंध है उसकी लोकेशन नहीं ट्रैक हो पा रही बाबा को ना पकड़ने की पीछे कई कारण है और बाबा को नामजद करने की पीछे कई कारण है उस पर हम बात करेंगे पहले सुनते हैं कि बाबा का पक्ष लेकर के वकील एपी सिंग सामने आये हैं हमने कल वीडियो में बताया था कि पहले जो एपी सिंग ने लिखित में कहा था कि बाबा भगदर वाले वक्त वहां से निकल गए थे तो CCTV सामने आही गया है जिसमें साफ होता है कि बाबा उस वक्त वहीं बिल्कुल नजदीक था जब भगदर मची इसमें लोग उसके चरणो से एपी सिंग कह रहे हैं कि बाबा के पास तो पैसे ही नहीं है जो पुलिस से पेंशन मिलती है उससे बाबा अपना गुजारा करते हैं एपी सिंग को सुनिया उनका ही मैसेज है उनका ही मैसेज है वो लाइव आइडिंग सिटीजन है पुलिस के अनुसार जैसा पुलिस कह गहरी वैसा कर रहे हैं सामने आने की बात मैं आया हूं उनका मैसेज दिया है उन्होंने अपना लिखित संदेश दिया है मरत्कों के प्रत्संबेदना बिल्कुल इंडिस्टिगेशन एजन्सी जो भी हैं बिल्कुल सदैब वो आज नहीं वो आज नहीं कल नहीं परसो नहीं वो कभी भेश नहीं बदलेंगे कहीं भागेंगे नहीं कभी आपको बॉर्डर पर नहीं मिलेंगे इसी देश में इसी उत्तरप्रदेश में हैं और पूरी जांच में जब भी कभी बुलाया जाएगा भाग लेंगे हमें SIT की जांच एजन्सी पर भरोसा है लेकिन हमें ये लेने के लिए नाराण साकार हरी कि यहां कोई चरणों की नहीं है आपने भी देखा वरिष्ट पत्रकार हैं आप लोग अलीगढ़ में क्या कभी नाराण साकार हरी के पैर छूते हुए कि फोटो कभी देखें किसी नहीं देखें हैं नहीं हो इन कि आपना जीवन चलाते हैं अपने ब्रस की से से जो मिलती है उसी से पना जीवन अपन चलाते वह किसी की भोजन भी नहीं benefit made final अश्रम नहीं उनका है कोई उनका आश्रम नहीं कोई बनाता है उनी नहीं नहीं को मैं आपके सामने उनका एड़ोकेट होने के नाते चशबीस वर्सों से सुप्रिम वखालत होने के नाते आप वरिष्ट पत्रकार लोग हैं आप सब के सामने के जिम्मेदारी के साथ कहता हूं कि नारान साकार हरी का इस देश में इस दुनिया में कोई आश्रम नहीं है तो आपने एपी सिंग को सुना बता रहे हैं कि बाबा कहीं नहीं है लोग अबाइटिंग सिटिजन है वो जात में सायोग करेंगे पर बाबा हैं कहा पहलो समझना बड़ेगा कि जो बाबा हैं उसके followers कौन हैं यह जो बाबा है यहीं कासगंग का रहने वाला है पठाली जगे का रहने वाला है सब आपको पता ही है उसके उपर केस मुकदमे हैं छे आपराधिक बाबा के खिलास छे आपराधिक मुकदमे हैं जिसमें से कुछ की details हम आपको इस वक्त दिखा रहे हैं इसका नाम सूरजपाल है अब बाबा के जो फॉलोवर्स हैं वो जादा तर भारत के उत्तर प्रदेश के पिछड़े समाथ से आते हैं जिसमें दलिद भी हैं जिसमें OBC भी हैं और कुछ इसमें अपकास के भी हैं पर जादा तर वो लोग हैं जो पिछड़े जातियों की हैं और जो निम्न आयवर्स के लोग हैं जो बहुत जादा पैसे वाले नहीं हैं भक्ती बाबा की इस कदर होती है कि बाबा के आश्रमों में उसकी सिक्यूरिटी की लेर हैं ब्लाक कैट कमांडो हैं पिंक कमांडो हैं जो कैमोफलाज कॉस्ट्यूम पहनती हैं लड़कियां उसकी एक अलग ब्रिगेड है तो इन सब को पैसा कहां से जाता है लेकिन बाबा पर बाबा के वकील सहाब कहाना है कि बाबा का तो पेंशन से चलता है बड़े बड़े आश्रम बने हैं पता नहीं किसने बनवा दिये वो कहेंगे दान चंदे से बनता है पर बाबा तो चंदा भी नहीं लेते हैं दान भी नहीं लेते हैं इसा खुद उनके वकील कह रहे हैं रही बात बाबा की किन नेताओं से नजदीकिया हैं किन नेताओं से नहीं बीजेपी और सोशल मीडिया में वो तमाम पिक्चर्स वाइरल हैं जिसमें अखिलेश शादव बाबा के सचसंग को अटेंड करते वे बीजेपी की योगी आदितिनाद की प्रशासन किसका है योगी आदितनाद का सरकार तो अखिलेश शादव की हैं नहीं और क्या अखिलेश शादव ने बोला कि बाबा को गिरफतार नहीं करना है लेकिन बाबा को गिरफतार करके आप अपनी पॉलिटेक्स को खराब नहीं करना चाहते हैं आपने देखा ही है हमारी रिपोर्ट्स में और अभी हम कुछ वो आवाजें बताएंगे सुनाएंगे इसे साफ हो जाएगे कि बाबा की गरफ्तारी क्यों नहीं हो रही है बाबा की गरफ्तारी ना होने के पीछे कारण यह है कि जो बाबा के अन्युआई है अभी वो उनके चरणवंदन करें उनकी भक्ती में लीन है उनका कहना है कि बाबा की तो कोई गलती ही नहीं है लोगों की गलती है लोगों ने भगदड कर दी और लोगों ने डेकोरम फॉलो नहीं किया लोगों ने जो आराम सयम नहीं में इंडिन रखा बाबा तो उनको त क्वाल करके अपना वोर्ट बैंक खराब नहीं करना चाहता है बागी चलाई जाती रहेंगे बाबा फ्रार है बाबा यहां है बाबा वहां उत्तरप्रदेश पुलिस तो देश की सबसे यूपी पुलिस ने 6 लोगों को गिरस्तार किया है ये भी सब सेवादार हैं उनसे पूच्टाच की जा रही है लेकिन धीरे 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 वक्त के साथ हाथ रस की 121 मौतों की कहानी धूमिल होते जाएगी टीवी न्यूज चैनल के स्क्रीन से अकबारों की हेडलाइन से 121 क्योंकि मरने वाले गरीब और निम्न आयवर्क के तबके से आते हैं आज हाथ रस पहुंच करके राहूल गांधी जिनके अपने गए हैं उनसे मिले वो तस्वीरे भी हम आपको दिखा रहे हैं राहूल गांधी ने योग्या जितनात से चल से जल इन परिवारों को निया दिनाने की मांगी है लेकिन सबसे अच्रज वाली बात सबसे अचंभित कर देने वाली बात ये है कि जिनके अपने गए हैं वो भी कह रहे हैं कि बाबा की कोई गलती नहीं है जिनके किसी अपनी की मौत हुई है वो भी कह रहे हैं कि बाबा की गलती नहीं बाबा को मानते हैं बाबा का दोश नहीं ऐसी ही कुछ आवाज है ऐसे ही कुछ लोगों की बाते सुनवाते हैं जिन्होंने कुछ अपनों को खोया है आपका नाम क्या है मेरे नाम पिंटू है वोपभार से आे हैं तो कैसे देखते हैं इस पूरे हाद्ण वाले घायलों कोई लोगों की उख से अब भी मद भी किए और भी पर ऐसे क्यों संसरे को कैसे ड्युक्र Yes मैं को कुमाले में जनता की वह बोलता है कि तृतीका से आना जाना करें और आप लाज आ कर रहें ज्स तरीके सहां पाइट То PRESID to do whatever एक रेहां पर जाएंगे पर सन्फ हैं कब तब से मान रहा है बाबा को आप चल्दा से मान रहें तो आप नहीं लगता बाबा दॉम्मेदा रहें कि Nedहीं हरी जीका उसम्म कोई दोसनि है कि यह जोंको नए कैसे मिलेगा उनका इसाफ कैसे मिलेगा वर नियाए वाली बात देखते हैं तो उसमें कसूर उनका थोड़े नहीं है भी है कैसे उनका कसूर में ठायरों मता हूं जब आपको हर बात पहले बता दी यहां से निकलने यहां को अब जाते ही हैं है जाते हैं यह व जाते हैं आपके पत्arnya है बगर में उनको कुछ हो जाता तो तो घंपंसार को हिवम्स के लिए को दूसरा जम्म्मेदार नी है Wr आबका नाम कहा थे तो हमारी आपका नाम कहा देदी निर्मला जी आप जाती हैं संसंग में कब से जा रही हैं मेरे को भी 20 साल हो गया है तो सेवा भी करती हैं जाके वहां सेवा करती हैं क्या सेवा में क्या डूटी लगाते हैं आप यहां डूटी मिल जा वहीं करते हैं क्या जैसे क्या काम करने को मिलता है इसने सैनिक की डूटी है मेरी यह भगदर बगएरा है उनको इस्तान से बैठाना है फान डाल में सब को बेठालना है उनको किसकी गलती रही कल परमात्मा की सर कोई गलती ने उन्हों समापन करके चले गए थे वह आम आदमी डखका पेली से यह हुआ है परमात्मा मतलब बाबा नारण हरी वह तो समापन करके चले गए थे इसमें हाम आदमियों की गलती है सर वह कहते हैं अस्तापूर्वक जाना अपन अपना इस्तान पर प्रस्तान करना मंगर भगदर मचा आप मंदर वगएरा जाती हैं नहीं सर मैं कहीं नहीं जाती है सर परमात्मा कदर प्रात्रा अब उन्हें परमात्मा कहते हैं हम आपके लिए वह क्या है सब कुछ है मेरा में लिए सब कुछ वो ही है और कोई नहीं अब जो वो कहेंगे करेंगे हाँ सरकारे आएंगी जाएंगी लेकिन यह जो भगदर हुई है इसमें मरें किस लोग वापस नहीं सरकार को प्रशासन को इतनी सख्त कारवाई करनी चाहिए ताकि आगे कोई ऐसा बाबा असी हजार की पर्मीशन लेकर के तीन लाग भक्तों को ना बुलाएं सब कुछ वोट बैंक नहीं होता है वोट बैंक से बहुत उपर होती है जिन्दगिया कोई किसी का भाई था कोई किसी का मा था मा थी कोई किसी की बेहन कोई किसी का बच्चा वो सब वापस नहीं आएंगे और बाबा ने तो अपने भक्तों को यह छोड़ दिया है अग तु कबीर दास जी का वो दोहा है मूं को कहां दोने रे बंदे मैं तो तेरे पास में ना मंदिर में ना मस्जिद में ना एकांत निवास में खोजी होई तुरत मिल जाओं एक पल की तलास में कहत कबीर सुनो भई साथ को मैं तो हूँ विश्वास में विश्वास और अंद विश्वास दोनों में फर्ख होता है रेट माइक से जुढने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया